स्टार्ट। संविधान के अनुच्छेद 226 के अधीन फाइल की गई इस रिट याचिका में चुनौती मुख्य निर्वाचन आयुक्त द्वारा पारित तारीख 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे के आदेश को दी गई है, जिसके द्वारा मेरठ संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के निर्वाचन को प्रत्यादिष्ट कर दिया गया था और तारीख 10 जून उन्नीस सौ इक्यानवे के उस आदेश को भी चुनौती दी गई है, जिसके द्वारा मुख्य निर्वाचन आयुक्त ने 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे के पूर्ववर्ती आदेश का पुनर्विलोकन करने से इनकार कर दिया था। राष्ट्रपति ने नवी लोकसभा के विघटन पर लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन को धारा चौदह के अधीन 19 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को दसवीं लोकसभा के लिए साधारण निर्वाचन संबंधी एक अधिसूचना जारी की। साधारण निर्वाचन के लिए समय सारणी निर्धारित करते हुए उक्त अधिनियम की धारा तीस के अधीन अधिसूचना जारी की गई। उक्त निर्वाचन क्षेत्र के लिए नाम निर्देशन फाइल करने की तारीख, अभ्यर्थिता वापस लेने की अंतिम तारीख और मतदान की तारीख नियत की गई थी और 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे वह तारीख थी जिसके पूर्व निर्वाचन पूरा कराया जाना था। प्रत्यर्थी के पक्ष कथनानुसार मतदान की तारीख को मतदान केंद्रों पर कब्जा करने, हिंसा तथा सांप्रदायिक टकराव के कारण मतदान दूषित हो गया था। अतः उसने 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे के आदेश द्वारा उक्त संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के निर्वाचन को प्रत्यादिष्ट कर दिया। याची ने चौबीस पाँच उन्नीस सौ इक्यानवे को मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उक्त आदेश का पुनर्विलोकन करने की प्रार्थना की। निर्वाचन आयुक्त ने सुनवाई के पश्चात तारीख 10 जून उन्नीस सौ के आदेश द्वारा इक्कीस मई उन्नीस सौ इक्यानवे के आदेश को विखंडित या उपांतरित करने से इनकार कर दिया। याची ने उक्त आदेशों से व्यथित होकर यह रिट याचिका फाइल की है। पैरा। जब उन्नीस सौ इक्यावन का अधिनियम और उसके अधीन विरचित नियमों में उस स्थिति के लिए उपबंध हो, तब संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौबीस के अधीन निर्वाचन आयोग की शक्तियों का जब ऐसी स्थिति उद्भूत होती है, अवलंब नहीं लिया जा सकता। इसलिए यह प्रतीत होता है कि ऐसी सभी स्थितियों में जहां बूथ के बलात् ग्रहण के कारण वास्तविक मतदान प्रक्रिया प्रतिकूल रूप से प्रभावित हुई है, वहां निर्वाचन आयोग की अधिकारिता उन्नीस सौ इक्यावन के अधिनियम की धारा अट्ठावन क के उपबंधों द्वारा प्रवृत्त होती है और अनुच्छेद तीन सौ चौबीस के अधीन प्रदत्त शक्ति का अवलंब नहीं लिया जा सकता। पैरा। विधानमंडल का आशय स्पष्ट रूप से यह था कि संपूर्ण निर्वाचन प्रत्यादिष्ट नहीं किया जाना चाहिए था और धारा अट्ठावन क में प्रयुक्त शब्द निर्वाचन का निबंधित अर्थान्वयन किया जाना चाहिए। धारा अट्ठावन क की उपधारा के उपबंधों की बारीकी से परीक्षा करने के पश्चात न्यायालय ने यह पाया है कि उसके उपखंड के अधीन कुछ मतदान केंद्रों में नए सिरे से मतदान का आदेश उन मतदान केंद्रों पर मतदान को शून्य घोषित किए जाने के पश्चात ही किया जाना चाहिए और निर्वाचन आयोग नए मतदानों के लिए तारीख और समय नियत करने के लिए कर्तव्यबद्ध है। धारा अट्ठावन क का उपखंड ख उपखंड क का वैकल्पिक उपबंध है। उसमें यह उपबंध है कि जहां बहुत से मतदान केंद्रों पर बूथ का बलात् ग्रहण हुआ है और आयोग का यह समाधान हो गया है कि उससे निर्वाचन के परिणाम पर प्रभाव पड़ने की संभावना है, तब इस तथ्य के होते हुए भी कि कई मतदान केंद्रों पर बूथों का बलात् ग्रहण नहीं हुआ है, वह धारा अट्ठावन क के उपखंड ख के अधीन सभी मतदान केंद्रों में मतदान को प्रत्यादिष्ट किए जाने का आदेश कर सकता है। उपखंड क केवल उन मतदान केंद्रों के मामलों से संबंधित है जहां बूथ का बलात् ग्रहण हुआ है, किंतु उपखंड ख मतदान को रद्द करने के लिए भी समर्थ बनाता है जहां बूथ का बलात् ग्रहण नहीं हुआ है, परंतु यह तब जब किसी निर्वाचन क्षेत्र में बूथ का बलात् ग्रहण इतनी अधिक संख्या में हुआ हो जिससे कि निर्वाचन आयोग का यह समाधान हो सके कि उससे निर्वाचन के संपूर्ण परिणाम पर प्रभाव पड़ने की संभावना थी। पुनः मतदान के लिए तारीख नियत किए बिना अथवा निर्वाचन पूरा करने के लिए समय विस्तारित किए बिना संपूर्ण निर्वाचन को पूर्ण रूप से प्रत्यादिष्ट करने को स्पष्ट रूप से बूथों के बलात् ग्रहण द्वारा उत्पन्न समस्या के हल के रूप में नहीं माना जा सकता। यदि प्रत्यर्थियों के विद्वान काउंसेल की दलील को स्वीकार किया जाता है, तब संपूर्ण निर्वाचन को प्रत्यादिष्ट करने के आदेश का परिणाम निर्वाचन प्रक्रिया को निरर्थक बनाना होगा और उसे निर्वाचन प्रक्रिया को पूरा करने के लिए सहायक उपाय के रूप में नहीं माना जा सकता। स्टॉप।